हाय गाइस, I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं banking knowledge की टॉप एमसीक्यूज। अगर ये टॉप एमसीक्यूज की बात करें तो अगर पिछले दो सालों से बात करें SBI CBO के रिगार्डिंग, तो cbo में आपके ये आ, दो साल में कहीं ना कहीं ये कुछ क्वेश्चन आपके देखने को मिले हैं, कुछ कुछ क्वेश्चंस, तो उसी को बेस बना के हम लोग यहाँ पे टॉप टेन एमसीक्यूज, टॉप टेन कह सकते हो आप, यहाँ पर हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। तो आ जाइए यार फटाफट, और एक बारी आप सभी लोग जित, जितने भी नए लोग हैं, अगर उन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको लाइव नोटिफिकेशन क्लासेस की मिलती रहे यार। ओके दोस्तों, आते हैं, स्टार्ट करते हैं। और गाइज आपको बता दें SBI CBO के रिगार्डिंग, SBI CBO का एक लाइव बैच हम लोग लेके आए हैं। आप इस बैच में जुड़ सकते हो पेड क्लास के लिए। किसके लिए? पेड क्लास में आप जुड़ सकते हो, ठीक है। मेरी classes morning eight to nine A M पर होती है, एट थर्टी टू नाइन थर्टी A M पर होती है। बहुत जल्दी उसको एट टू नाइन भी कर लेंगे हम लोग उसको, ठीक है। एंड uh, वहाँ पर हम आपको banking and current banking and financial news अब और अवेयरनेस अपडेट कर रहे हैं, और कुछ कुछ banking knowledge के टॉपिक का भी कवर कर रहे हैं वहाँ पर। तो गाइज आ जाइए आप सभी के सभी लोग। और uh, दोस्तों आप इस बैच को इनरोल कराने के लिए आप इनरोल कोड आप लगा सकते हो वाई थ्री जीरो सेवन कोड। क्या कोड आपको लगाना है? वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के आप इनरोल करा सकते हो इस बैच में। ओके, तो आते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं गाइस। सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रहा ये, in PM Svanidhi scheme V stands for. बहुत बेसिक क्वेश्चन है बट इतनी इजी क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाता। दरअसल आपको यहां पर इसी स्कीम से रिलेटेड स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन दे दिया जाएगा। यहां पर क्या दे दिया जाएगा? स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा यहां पर, तो आपको इस क्वेश्चन को अपडेट करना होगा। पीएम स्वनिधि की बात करें, इसका पूरा नाम क्या है? स्ट्रीट वेंडर, क्या हो जाएगा? Street vendor Atmanirbhar Nidhi, street vendor Atmanirbhar Nidhi, ठीक है। यहां पर क्वेश्चन क्या है कि वी स्टैंड्स फॉर, तो वी स्टैंड फॉर वेंडर, ये आपको पता होगा, ये फुल फॉर्म आपका क्लियर हो गया। चलो अच्छी बात है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन क्या है कि पीएम स्वनिधि ये किस ईयर में लॉन्च किया गया था? गाइस लॉन्च किया गया था जून 2020। किस ईयर में लॉन्च किया गया था इसको? जून 2020, ठीक है। 2020 में इस स्कीम को लॉन्च किया गया था, ठीक है, ये ध्यान रखना आप सभी लोग। फिर अगले पॉइंट की बात करते हैं। यहां पर अगला पॉइंट होता है स्वनिधि की बात करें, पीएम स्वनिधि की बात करें तो गाइज ये किसके लिए था? ये ये पीएम स्वनिधि स्कीम उन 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 आ, व्यक्तियों के लिए था जो व्यक्ति कह सकते हो आप ऐसे कि रेडी, यानी कि जो फुटपाथ पर दुकान लगाते हैं, खुद का एक गुमती ओपन कर रखा है, हॉकर्स हैं, गलियों में हॉकिंग करते हैं, उन सब के लिए था। उन सबको ये स्कीम था कि आपको लोन मिलेगा अपने बिजनेस को वापस से स्टार्ट करने के लिए, ठीक है, कोविड के बाद, आफ्टर पोस्ट कोविड, ठीक है। गाइज आपको यहां पर यह ध्यान रखना है, इन सब के लिए था। अगला पॉइंट क्या बनता है कि इसमें सपोर्ट लोन कितना था, तो यार आपको याद रखना टेन थाउजेंड पहले ट्रेंच में, यानी पहली बार आप, आपने लिया दस हजार रुपए, उसके बाद अच्छे से आपने पे कर दिया, उसके बाद आपको बीस हजार रुपए, ठीक है, आप नॉर्मली आपको अप टू ऐसे याद करना है, माफ करना, आप ऐसे लिखना दस हजार से लेके, ठीक है, यहां पर आपको क्या याद रखना है, दस हजार से लेके पचास हजार तक का लोन मिलेगा आपको इसके अंडर में, फिफ्टी थाउजेंड तक का लोन। लेकिन वो आप जब अच्छे टेन थाउजेंड वाला पहला फेज आप अच्छे से क्लियर करते हो, कंप्लीट करते हो, तब आपको अपना अप टू फिफ्टी थाउजेंड तक का लोन मिलेगा इसमें, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। अच्छा गाइज, यहां पर आपने, आ, इसमें कैशबैक का भी कॉन्सेप्ट लाया गया है कि अगर जो भी, आ, जो जिसने लोन लिया अगर वो ऑनलाइन पेमेंट करता है तो अप टू ट्वेल्व हंड्रेड तक का कैशमैन का भी, कैशबैक का भी प्रावधान है, यानी प्रोविजन है ट्वेल्व हंड्रेड तक का कैशबैक, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने, इसका भी प्रावधान है, यहां पर प्रोविजन है इस पीएम स्वनिधि स्कीम में। तो गाइज इतने पॉइंट आपको यहां पर याद रखना है। अगला पॉइंट आपके स्क्रीन पर रहा, How many languages appear in Indian currency? Indian currency के ऊपर कितने लैंग्वेज? तो गाइज इट्स 17 लैंग्वेज, 17 लैंग्वेज लिखा होता है, 15 लैंग्वेज वैसे और हिंदी और इंग्लिश को मिला के टोटल 17 लैंग्वेज लिखे होते हैं आपके नोट के ऊपर। दोस्तों एक चीज और याद रखना है, अगर हम इंडियन करेंसी की बात करें तो आपने 2000 से स्टार्ट करेंगे, भले से अभी अभी लीगल टेंडर है, आपने देखा होगा RBI ने बोला है, भ-, अब भले से मार्केट में एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, बहरहाल फिर भी हमको पढ़ना होगा। 2000, ठीक है, 500, 200, 100, 50, 20 एंड 10, ये ध्यान रखना है। 2000 नोट का आपको यहां पे कलर भी पूछा जाता है, ठीक है, क्या पूछा जाता है? कलर, और इसके ऊपर मोटिफ भी पूछा जाता है, मोटिफ। तो आपका कलर क्या है, इसका मोटिफ क्या है। तो 500 रुपीस के नोट का अगर हम मोटिफ बात करें तो guys it's a red fort, क्या है? लाल किला, ठीक है। 200 रुपीस के नोट का मोटिफ क्या है? तो यह है आपका सांची स्तूप, क्या है? सांची स्तूप। 100 रुपीस के नोट पर रानी की वाव, रानी की वाव। 50 पर दोस्तों आपका हम्पी, 20 पर आपका हो जाएगा एलोरा केव्स, 10 पर हो जाएगा दोस्तों Konark sun temple, Konark sun temple, ये ध्यान रखना है, ये आपके मोटिफ है। अब इससे रिलेटेड कलर, कलर भी पूछा जाता है नोटों का, जैसे 10 रुपीस का कलर है चॉकलेटी ब्राउन, 20 रुपीस का है ग्रीनिश येलो, 50 रुपीस का है फ्लोरेसेंट ब्लू, 100 का है लैवेंडर, 200 का होगा आपका ब्राइट येलो, 500 का होगा स्टोन ग्रे एंड 2000 का हो जाएगा दोस्तों यहां पर मैजेंटा कलर। तो ये सारी चीजें आपको याद नहीं है और 17 लैंग्वेजेस लिखे होते हैं नोट पर, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। तो गाइस इतने पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आपको अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रहा ये, What is money laundering? Money laundering है क्या? आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था लास्ट, लास्ट ईयर के प्रीवियस ईयर cbo के एग्जाम में, इंटरव्यू में। क्वेश्चन ये होता है हाउ मेनी स्टेजेस, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आया था how many stages, how many stages of money laundering, of money laundering, money laundering के कितने स्टेज हैं, ठीक है दोस्तों। यहां पर आपको बहुत मैक्सिमम लोग कंफ्यूज होते हैं। तो guys there are three stage, आपको याद रखना। ये हम और आप हैं, हम और आप हैं, हमारे द्वारा इलीगल तरीके से कमाए हुए पैसे कहां गया, तो ये बैंक, ये बैंक में हमने जमा किया। इस स्टेज को बोलते हैं हम लोग प्लेसमेंट। क्या बोलते हैं हम लोग? प्लेसमेंट। ये बैंक ने क्या किया, इस RBI के डर से इस पैसे को फॉरेन बैंक में डिपॉजिट कर दिया। किसमें कर दिया? फॉरेन बैंक में डिपॉजिट कर दिया। इस प्लेस स्टेज को हम लोग बोलते हैं लेयरिंग। क्या बोलते हैं? लेयरिंग। और फॉरेन बैंक भी RBI के डर से इस पैसे को ले जाके अब्रॉड में निवेश कर दी। कहां पर? अब्रॉड के रियल एस्टेट, अब्रॉड ओवरसीज में निवेश कर दी। इसको कहा जाता है इंटीग्रेशन। क्या कहा जाता है? इंटीग्रेशन। तो प्लेसमेंट, लेयरिंग, इंटीग्रेशन। तो आपको यहां पर याद रखना है ये क्या होता है, मनी लॉन्ड्रिंग क्या है? Illegal process of concealing, uh, concealing the, uh, origin of money. Illegal एक दोनों है, यानी both, option A and B both होगा। Option D is the correct answer यहां पर होगा, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। चीजें क्लियर है यार, यस और नो? अगले पॉइंट के ऊपर मूव करते हैं। A commercial bank has to keep a fixed percent of deposit on weekly, weekly basis in RBI. It is known as, देखो weekly basis in I, uh, यहाँ पे क्या है, सॉरी यहाँ पे डिपॉजिट डेली बेसिस, माफ कीजिएगा, it's a daily basis, sorry sorry sorry, यहाँ पर क्वेश्चन क्या था, इट्स अ डेली बेसिस, क्या हो जाएगा, इट्स अ डेली बेसिस, ठीक है। Daily basis in RBI it known as a commercial bank has to keep a fix percent of deposit on daily basis in RBI. आप समझना, ये है बैंक, ठीक है, ये है बैंक, कौन है, ये है बैंक है। बैंक ने क्या किया यहां पर, किसके पास, किसके पास, RBI के पास, किसके पास, RBI के पास, ठीक है, एक certain percent deposit, certain percent किसका, अपने एनडीटीएल का, किसके पास रख रहा है, RBI के पास, किस फॉर्म में, तो guys it's a daily basis, किस फॉर्म में, डेली बेसिस और कैश के फॉर्म में। ये किस नाम से जाना जाता है, तो आपको याद रखना कैश रिजर्व रेशियो के नाम से, कैश रिजर्व रेशियो, यानी option A is the correct answer यहां पर। कहने का मतलब क्या, जब कोई बैंक RBI के पास अपने एनडीटीएल, एनडीटीएल का पूरा नाम है net demand and time liability, ठीक है, इसका एक certain percent reserve daily basis पर किसके पास कैश के फॉर्म में रखता है, तो RBI के पास। इसे किस नाम से जाना जाता है, कैश रिजर्व रेशियो के नाम से। Option A is the correct answer यार।
अगले पॉइंट के ऊपर मूव करते हैं दोस्तों। यहां पे बात आती है where is the headquarter of MIGA. आपको बता दें वर्ल्ड बैंक, किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? वर्ल्ड बैंक की। World bank group, world bank group में पांच नाम आते हैं। हमने आपको इसके पहले भी क्लासेस में करा रखा है, इसके पहले भी क्लासेस में हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है दरअसल कि व्हाट इज मीगा। तो वर्ल्ड बैंक ग्रुप में क्या है, तो आपको नाम आपने सुना होगा आईबीआरडी। क्या नाम सुना होगा? आईबीआरडी। आपने नाम सुना होगा आईडीए, आपने नाम सुना होगा आईएफसी, एक नाम होगा एम मीगा और एक होगा आईसीएसआईडी। इन सब का हेडक्वार्टर कहां पर है? वाशिंगटन डीसी में है, वाशिंगटन डीसी में। और इसमें इंडिया इसका मेंबर नहीं है। इंडिया मीगा का है, आईएफसी का है, आईडीए का, आईबीआरडी का। तो इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? वाशिंगटन डीसी में। मीगा क्या है? मीगा वर्ल्ड बैंक ग्रुप का एक पार्ट है, एक हिस्सा है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने यहां पर, ये इंपॉर्टेंट होगा। अगला पॉइंट आपके स्क्रीन पर, CRISIL is an company. CRISIL इनमें से एक क्या है? क्रिसिल इनमें से एक क्या है? तो गाइज आप सभी लोगों ने नाम सुना होगा क्रिसिल, ऐसे याद रखना है जिसमें आ, सीधा सीधा फंडा, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है, यह भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। इसका पूरा नाम है क्रिसिल का credit rating information services of India limited. क्या है पूरा नाम? Credit rating, credit rating information information services of India limited, services of India limited, services of India limited. ये क्या है? इंश्योरेंस कंपनी जी नहीं, लेंडर जी नहीं, एनालिटिकल बैंक, तो बैंक तो है नहीं, बचा क्या? एनालिटिकल। एक एनालिटिकल कंपनी है, कौन है? क्रिसिल। और इंडिया की सबसे पहली एनालिटिकल कंपनी है क्रिसिल, ये ध्यान रखना आप लोगों ने दोस्तों। और आ, एक नॉर्मली आपको अपडेट रखना है, ठीक है। ये यहाँ पर किस किस क्रिसिल, आ, अगर हम बात करें कि क्रिसिल कब आया था, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ठीक है, आपसे हमेशा क्वेश्चन कहीं ना कहीं पूछा जाता है। तो क्रिसिल आया था दोस्तों 1987 में। इन विच ईयर गाइज? 1987 में क्रिसिल की स्थापना करवाई गई थी, ठीक है। क्रिसिल की स्थापना कब करवाई गई थी? 1987। And where is the headquarter? CRISIL का हेडक्वार्टर कहां पर है? एनी आइडिया किसी को? गाइज क्रिसिल का हेडक्वार्टर इंडिया की पहली रेटिंग एजेंसी है, एनालिटिकल कंपनी है, जिसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। मतलब या इसका ये पहली है, कौन? क्रिसिल पहला कंपनी है इंडिया का रेटिंग एजेंसी के तौर पर, एनालिटिकल कंपनी के तौर पर, ठीक है। तो क्रिसिल का पूरा नाम आपको याद रखना है इसको। नेक्स्ट पॉइंट, अगले पॉइंट के ऊपर मूव करते हैं। Guys KYC guideline issued under, KYC guideline issue किए गए हैं अंडर, किसके अंडर में? दोस्तों आप सभी को बता दें इसका आंसर क्या होगा। केवाईसी का पूरा नाम है नो योर कस्टमर। क्या है? नो योर कस्टमर। गाइस ये ध्यान रखना है, केवाईसी का पूरा नाम है नो योर कस्टमर, ये याद रखना है। किस एक्ट के अंतर्गत? तो गाइस इसका एक्ट है बैंकिंग, ठीक है, banking regulations act, ठीक है, बैंकिंग रेगुलेशंस एक्ट 1949 के सेक्शन 35 ए, ये रहा आपका option B. B is the correct answer, B is the correct answer guys. यहां पर आपको याद रखना है 35 ए बैंकिंग रेगुलेशंस एक्ट। ठीक है, केवाईसी की बात करते हैं दोस्तों। केवाईसी में क्या है, एक वैलिड डॉक्यूमेंट कौन सा होता है, एक वैलिड आईडी प्रूफ, ठीक है, एक valid address proof, valid address proof, ठीक है, और एक passport size photograph, passport size photograph. ये आपको याद रखना है, ये आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट्स के तौर पर यूज किए जाते हैं। यहां पर भी आपका ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो गाइस जब भी आपसे केवाईसी पूछा जाए तो आपको याद रखना है किस एक्ट और किस सेक्शन में। तो केवाईसी मेंशन किया गया दोस्तों बैंकिंग रेगुलेशंस एक्ट 1949 के सेक्शन 35 ए के अंडर में इसको मेंशन किया गया है डियर। तो ये चीजें आपको यहां पर अच्छे से अपडेट रखना है, ये ध्यान रखना है। बोलो ये चीजें क्लियर है गाइस, यस और नो? कोई डाउट, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी आप सभी का? तो आप सभी लोग कमेंट में बताया करो प्लीज फटाफट, सभी के सभी लोग। दोस्तों बार बार हम बोल रहे हैं cbo का जो बैच है वो आ गया है आपका, एक मंथ हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया, जुलाई मंथ, वो ऑलरेडी आपका रिकॉर्डेड फॉर्म में अवेलेबल हो चुका है। आप उसको जुड़ सकते हो वहाँ पे और आप ज्वाइन कर सकते हो उसे इस कोड के साथ फॉर मैक्सिमम डिस्काउंट। अगला point, India's first payments bank, India का सबसे पहला पेमेंट बैंक। दोस्तों इंडिया का सबसे पहला पेमेंट बैंक अगर हम बात करें एयरटेल पेमेंट्स बैंक, ये इंडिया का सबसे पहला पेमेंट बैंक है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं पेमेंट्स बैंक की, तो पेमेंट्स बैंक किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था? तो गाइस ये आपको याद करना, नचिकेत मोर कमेटी, नचिकेत मोर कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था पेमेंट्स बैंक इंडिया में। ठीक है, पेमेंट्स बैंक के लिए दोस्तों 100 करोड़ रुपए की इनिशियल कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है। इसमें एक्सपीरियंस की कोई जरूरत नहीं पड़ती, किसी एक्सपीरियंस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है गाइस, ये ध्यान रखना, नो एक्सपीरियंस। ठीक है, एंड कोई भी पेमेंट बैंक कासा में वर्क करती है, बट गाइस कोई सा भी पेमेंट बैंक राफा में वर्क नहीं करती। किसमें वर्क नहीं करती? राफा में वर्क नहीं करती। कोई सा भी पेमेंट बैंक राफा में वर्क नहीं करती, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। ठीक है, ये याद रखना है। पेमेंट्स बैंक किसके अंडर में आता है? डीआईसीजीसी के अंडर में आता है। सभी पेमेंट्स बैंक डीआईसीजीसी के अंडर में आते हैं। इंडिया का सबसे पहला पेमेंट्स बैंक कौन है? तो वो है एयरटेल, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? तो गाइस इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली। कहां पर? न्यू दिल्ली। और इसके हेड कौन है? तो अनुब्रता विश्वास मैम है। ठीक है, तो इतने पॉइंट्स आपको यहां पर अपडेट रखने हैं। पहला पेमेंट बैंक कौन है इंडिया का। बाकी के छह हैं, इनका सबका हेडक्वार्टर याद रखना। इंडिया पोस्ट ये दिल्ली, फोन पे पेटीएम ये गलत है, पेटीएम का है नोएडा में। ठीक है, कौन कौन से पेमेंट्स बैंक है आपको बता दे रहे हैं। ठीक है, एयरटेल, पेटीएम, फिनो तीन हो गए। ठीक है, फिर आपका आईपीपीबी चार हो गया, एनएसडीएल पांच हो गया, जियो छह हो गया। ठीक है, छह पेमेंट्स बैंक है इंडिया में at present. What is the capital requirement for small finance bank? Guys, small finance bank के लिए कैपिटल रिक्वायरमेंट होता है डियर, इट्स 200 करोड़, 200 करोड़ की कैपिटल रिक्वायरमेंट होता है। आप आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, स्मॉल फाइनेंस बैंक, ठीक है, स्मॉल फाइनेंस बैंक ये उषा थोराट कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था। किसके रिकमेंडेशन पे? उषा थोराट कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था स्मॉल फाइनेंस बैंक। क्लियर है गाइस, उषा थोराट कमेटी। दोस्तों इंडिया में अभी एट प्रेजेंट 12 स्मॉल फाइनेंस बैंक है। सबसे पहला स्मॉल फाइनेंस बैंक था कैपिटल स्मॉल फाइनेंस बैंक। कौन सा? कैपिटल स्मॉल फाइनेंस बैंक सबसे पहला स्मॉल फाइनेंस बैंक था। सबसे पहला स्मॉल फाइनेंस बैंक कौन सा था? कैपिटल स्मॉल फाइनेंस बैंक। और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? जालंधर पंजाब में। कहां पर है? जालंधर पंजाब में, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। बोलो चीजें क्लियर हैं गाइस, यस और नो? ठीक है, सबसे पहला पेमेंट्स बैंक और सॉरी स्मॉल फाइनेंस बैंक, ये ध्यान रखना। स्मॉल फाइनेंस बैंक कासा में वर्क करता है, ठीक है, ये राफा में भी वर्क करता है, ये लेंडिंग भी करता है, बट पेमेंट्स बैंक लेंडिंग नहीं करता, ठीक है, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड सब इशू करता है आपका स्मॉल फाइनेंस बैंक। अगला point, insurance service provided by various banks is commonly known as. विभिन्न बैंकों द्वारा प्रदान की जाने वाली बीमा सेवा को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? इट्स गाइस बैंक इंश्योरेंस। किस नाम से जाना जाता है? बैंक इंश्योरेंस। ये बैंक है, ये इंश्योरेंस कंपनी है। ये इंश्योरेंस कंपनी अपने प्रोडक्ट को बैंकों के कस्टमर को ऑर्डर यानी कि ऑफर करवाती है बैंक के थ्रू, और बैंक से कहती है भाई ठीक है आप अपने कस्टमर को ऑफर करो, जो सर्टेन कमाई होगा, सपोज दैट सर्टेन कमाई हंड्रेड रुपीज़ हुआ, उसमें से ट्वेंटी रुपीज़ बैंक को दे देगा, बाकी का एटी रुपीज़ किसका हो गया? इंश्योरेंस कंपनी का। ये जो प्रोसेस है इसी प्रोसेस को बैंक इंश्योरेंस कहा जाता है, ठीक है। ये लाया गया था मल्होत्रा कमेटी के रिकमेंडेशन पर, मल्होत्रा कमेटी के रिकमेंडेशन पर, पीएन मल्होत्रा कमेटी के रिकमेंडेशन पर लाया गया था ये बैंक इंश्योरेंस। अगला point, which bank was earlier called the Imperial Bank of India? इनमें से किस बैंक को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का टैग दिया गया? Which bank was earlier called as Imperial Bank of India? Guys अगर हम बात करते हैं इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की, किसकी? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की बात करते हैं, ये 1921 में आया था। इसी का नाम 1 जुलाई 1955 में बदल के क्या रखा गया? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। क्या रखा गया? State Bank of India. Option B is the correct answer. तो गाइज ये रहे आपके इतना यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इसका आपको इस सभी का पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगा। बहरहाल अगर आप बैच में होते तो हम लोग ऐसे भी आपको पीडीएफ अवेलेबल कराते हैं, इसका ग्रुप अलग से मैंने क्रिएट करा रखा है। आप इसके लिए जुड़ सकते हो दोस्तों। SBI CBO पर जाना है आपको, किस पर जाना है आपको? जाना है पहले Adda247.com पर, ठीक है, Adda247.com पर जाना। देन वहां पर जाने के बाद आपको क्या करना है, आपको पकड़ना है, यहाँ पर ऑप्शन आइकन दिख रहा होगा SBI CBO।
SBI CBO की ये बैच है जो हम लोग का एक्चुअल फोर्थ दिसंबर से स्टार्ट हुआ है। आज कौन सा डे है, डेट कौन सा है, तो गाइज आज आपका डेट है सेवन, यानी कि तीन से चार दिन पहले की बात है ये। <clears throat> आप इसको इनरोल करा सकते हो, ठीक है। व्यू ऑफर्स पर आप जाना, आपको कोड अप्लाई करना है यहाँ पर, और वो कोड क्या है, जैसा कि हमने आपको अभी पहले भी बताया था, उस कोड को आप बिल्कुल ऐसे लगा सकते हो, ठीक है। क्या है वो कोड, तो गाइज वो कोड है आपका वाई थ्री। देखो यहाँ पर आपको कोड है, यहाँ पर, यहाँ पर आप क्लिक करना, ओफो, यहाँ पर आपका आ जाएगा। अब आपको कोड लगाना है वाई थ्री जीरो सेवन, ये हो गया। देखो आप यहाँ पर आपको दिख रहा होगा वाई थ्री जीरो सेवन, और इसको आप यहाँ पर अप्लाई करना तो ये हो जाएगा थ्री सिक्स सेवन नाइन का। बट इससे और कम प्राइस होगी आपकी, वो तब होगा जब आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लोगे अड्डा का, देन वहाँ से ज्वाइनिंग कॉइन्स मिलते हैं आपको। जब आप यही कोड लगाओगे तो आपको ये, ये बैच आपको थर्टी फाइव हंड्रेड का अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो आपको याद रखना है, आपको कोड ध्यान रखना है, कोड याद रखना है, और वो है आपका वाई थ्री जीरो सेवन। और कल आपको मेरी, अगर आज ज्वाइन करते हो तो कल मॉर्निंग में आपको सारी क्लासेस अवेलेबल हो जाएंगी आपकी, स्टार्टिंग मेरे से होंगी सुबह आठ बजे से, ठीक है। तो आप ध्यान से देखना दोस्तों, आपको कोड याद रखना वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के आप इनरोल करा सकते हो, ठीक है। और आपका ये जो बैच होगा ये अमाउंट आपका कम हो जाएगा, इट्स थर्टी फाइव के अप्रॉक्स हो जाएगा, थर्टी फाइव हंड्रेड के अप्रॉक्स हो जाएगा, ठीक है। तो थैंक यू दोस्तों, have a great day, bye bye, take care. आप सभी अपना ख्याल रखिएगा, हम लोग कल फिर से मिलेंगे नए टॉपिक नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक ले नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, महादेव दोस्तों, बाय बाय।